Hello guys, welcome back to SageiQ, this is Rahul. तो गाइज आज का हमारा क्वेश्चन है, विभत्स रस क्या दर्शाता है? आपके ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है घृणा, घृणा ऐसे लिखेंगे घृणा, और आपका दूसरा ऑप्शन यहाँ पर है क्रोध, तीसरा ऑप्शन है प्रेम, और चौथा ऑप्शन आपका है पीड़ा। बताइए आपका आंसर क्या होगा? विभत्स रस क्या बताता है? विभत्स रस क्या दर्शाता है? ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा घृणा। आप लोगों ने रस के बारे में पढ़ा होगा, तो विभत्स और भयानक जो रस वहाँ पर हम पढ़ते हैं, अस्थायी भाव और भाव, नहीं पढ़ा होगा तो आप ज़रूर पढ़िएगा इसके बारे में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन सौंदर्य शास्त्र में प्रसिद्ध दार्शनिक है? आपके यहाँ पर ऑप्शन है, पहला ऑप्शन लेते हैं हेल्महोल्ट्ज, हेल्महोल्ट्ज, दूसरा पाइथागोरस, जिसको आंसर पता है आंसर करिए, और तीसरा आपका ऑप्शन है कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स, और चौथा आपका ऑप्शन है कांट। तो यहाँ पर सौंदर्य शास्त्र में प्रसिद्ध दार्शनिक कौन है? तो आप लोगों ने ये ज़रूर पढ़ा होगा कांट के बारे में, जैसे प्लेटो हैं, एरिस्टोटल हैं, ये सभी जो हैं आपके सौंदर्य शास्त्र में आते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, ये भी टॉपिक अच्छा है, इसको पढ़िएगा। क्वेश्चन है कौन सा विकल्प ललित कला में नहीं है? अब पहला ऑप्शन आपका है काव्य, ललित कला के बारे में बात हो रही तो संभल कर आंसर करिएगा। सेकंड ऑप्शन यहाँ पर है वास्तु, तीसरा यहाँ पर आता है कुंभ, यहाँ पर लिख सकते हैं कुंभकारी, और चौथा ऑप्शन है शिल्पकला।
मतलब पोइट्री, आर्किटेक्चर जो वास्तु बोलते हैं, पॉटरी, पॉटरी समझते हैं मतलब जो बर्तन बनाना मिट्टी के, तो क्या वो ललित कला है? नहीं है। तो यहाँ पूछा है नहीं है। कभी कभी क्या होता है, जल्दी से हम क्वेश्चन पढ़ते हैं और फट से लगा देंगे कि हाँ काव्य कला, आगे हम ऑप्शन देखते नहीं हैं, तो ये गलती मत करिएगा। है या नहीं है थोड़ा सा अच्छे से क्वेश्चन को करेंगे तो जो माइनर सी ब्लंडर सी मिस्टेक्स होती है वो आपसे एग्जाम में नहीं होंगे। तो यहाँ पर हमारा कुंभकारी मतलब जो पॉटरी वाला होता है काम, आ, बर्तन वगैरह बनाने का, वो आपका ललित कला में नहीं आता। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है कौन सौंदर्य शास्त्र में प्रसिद्ध दार्शनिक है? ये क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन सा रस नाट्य शास्त्र के बाद जोड़ा गया था या फिर नाट्य शास्त्र के काल के बाद जोड़ा गया था? तो पहला यहाँ पर है हास्य, अच्छे क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए। दूसरा है यहाँ पर वीर, तीसरा यहाँ पर है शांत और चौथा यहाँ पर है गंभीर। बताइए, हास्य रस है, वीर है, शांत है या गंभीर? नाट्य शास्त्र के बाद मतलब यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि भरत ने कौन सा रस नहीं बताया है। सीधा सीधा सा क्वेश्चन है। क्या होगा राइट आंसर बताइए। ठीक है, शांत रस यहाँ पर होगा। भरत ने अपने ग्रंथ में सिर्फ आठ रसों का वर्णन किया है। शांत रस आपका ये अभिनव गुप्त ने आ, आप कह सकते हो कि जो नौवां रस था ये इन्होंने जोड़ा है। नाट्य शास्त्र में सिर्फ आठ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है आ, विषम ज्ञात करिए। अब विषम में कौन कौन से ऑप्शन है? पहली है, पहला ऑप्शन है शिल्प, शिल्प कर्म। दूसरा यहाँ पर ऑप्शन है अनुप्रयुक्त कला, अनुप्रयुक्त कला। और नेक्स्ट तीसरा आपका ऑप्शन है सजावटी कला। और चौथा यहाँ पर आपका ऑप्शन है ललित कला।
बताइए। शिल्पकर्म, applied art, decorative arts, craft और फाइन आर्ट्स। बताइए। शिल्पकर्म, अनु अनुप्रयुक्त कला, सजावटी कला या फिर ललित कला, इसमें से क्या होगा? तो यहाँ पर राइट आंसर आपका फाइन आर्ट, ललित कला। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। राग गायन में किस रस का चित्रण नहीं किया गया? राग गायन में किस रस का चित्रण नहीं किया गया? ये पेंटिंग से, राग रागनी पेंटिंग से क्वेश्चन है, इसको पढ़िएगा। पहला है विभत्स, अच्छा क्वेश्चन है। दूसरा है करुण, तीसरा है यहाँ पे शांत और चौथा है यहाँ पर श्रृंगार। राग रागनी पेंटिंग्स के बारे में ओसी गांगुली ने एक बुक लिखी है, रागाज एंड रागनीज, तो उसके बारे में इसमें काफ़ी डिटेल में चीज़ें लिखी गई, इंग्लिश में बुक है ये। तो राग गायन में किस रस का चित्रण नहीं है, तो मैं बता देता हूँ, ये विभत्स है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दिए गए ताल खंडों में से प्रत्येक खंड में समान मात्रा किसमें? ये आप बता लोगे। यहाँ पर फिलहाल तिलवाड़ा जो है ताल ऑप्शन में है, यही आपका राइट आंसर। इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि ये तो सबको पता ही होता है। तो हाँ, एक क्वेश्चन जैसे ये भी है कि जो ताले हैं उसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसमें विभाग कितने हैं, मात्राएं कितनी हैं, ताली खाली कितनी है, ये आप अच्छे से पढ़िएगा। और विभाग में कितनी मात्राएं हैं ये भी आप वहां पर पढ़ लीजिएगा। ये सब एग्जाम में क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्रुपद की प्राचीन रचनाओं का अंतिम भाग है। तो अस्थाई तो होता नहीं है, अंतरा भी नहीं होता है, और फिर संचारी है, आभोग। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आभोग। इजी क्वेश्चन है ये। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कौन सा वाद्य यंत्र नारद से संबंधित है? पहला यहाँ पर झांझ, दूसरा यहाँ पर बंसी और तीसरा यहाँ पर है वीणा और चौथा यहाँ पर है ढोलक। बताइए। नारद।
नारद की वीणा थी। कौन सी वीणा थी? नारद की वीणा कौन सी थी, उसका नाम बताइए। ये आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में आंसर करेंगे, नारद की वीणा का नाम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। प्रकीर्णा अध्याय में सुसंप्रदाय से क्या तात्पर्य? सुसंप्रदाय पहला है गुरु से संबंधित, दूसरा है धार्मिक गतिविधियों से संबंधित। सुसंप्रदाय का मतलब पूछा है। और तीसरा यहाँ पर है प्रतिष्ठित परिवार से संबंधित, और चौथा ऑप्शन आपका है शिष्यों से संबंधित। बताइए, आंसर करिए। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, कौन सा सही है? सुसंप्रदाय का मतलब है गुरु से संबंधित, गुरु परंपरा से संबंधित यहाँ पर बोला गया है सुसंप्रदाय। बहुत अच्छा क्वेश्चन। आगे है, कितनी कलाओं को प्राचीन भारतीय संस्कृति में शामिल किया गया? नंबर आपके 54, 64, 24 या 5। ऑप्शन बताइए कौन सा यहाँ पर राइट आंसर होगा। चौवन, चौसठ, चौबीस, पाँच। क्या होगा राइट आंसर? 64। यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा 64, चौसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। वो चौसठ ललित कलाएं, हाँ चौसठ ललित कलाएं हैं आपकी, ठीक है। वात्स्यायन ने इसका वर्णन किया। निम्नलिखित में से कौन सी ललित कला नहीं है? ये क्वेश्चन पीछे अभी आपने किया है, ये क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कौन से दो तत्व नाद का निर्माण करते हैं? पहला है पानी और अग्नि, दूसरा है स्वर और राग, तीसरा है वायु और अग्नि, और चौथा है आकाश, आकाश और जल। बताइए।
यहाँ पर ये आपका वायु और अग्नि होगा। नकारम दकार दकारानाम मलनम, ठीक है, एक श्लोक है sangeet रत्नाकर में, ये क्वेश्चन वहीं से आया, ठीक है, नाद के विषय में। रस सिद्धांत किस शाखा से संबंधित है? जीव विज्ञान से, उसके बाद मनोविज्ञान से, समाज शास्त्र से और भाषा विज्ञान। तो आपका यहाँ पर आंसर क्या होगा बताइए? मनोविज्ञान से। रस सिद्धांत क्योंकि वो इम्पैक्ट डालता है मन पर और भावों पर, तो इसलिए मनोभाव। यहाँ पर है पटाक्षर की पहचान के लिए। पटाक्षर वही तबले के बोल, मृदंग के बोल हो सकते हैं, तो उन्हीं की पहचान करना है। पहला ऑप्शन है ओम तत् स्वाहा, दूसरा ऑप्शन है जय जय, ये पहचान जाओगे इसमें तो फिलहाल कुछ नहीं है, आधा पागा, और फिर है धूम किट, तो ये धूम किट हो जाएगा राइट आंसर। आगे चलते हैं। भाषा रागों की श्रेणी किस वर्गीकरण प्रणाली से संबंधित? भाषा राग पूछा गया है यहाँ पे, उपराग, भाषा राग, जन्य राग, ये सब आपका। तो ये पूछ रहा है कि भाषा राग जो है ये किससे संबंधित है? अच्छा क्वेश्चन है। मेल राग से, थाट राग से और ग्राम राग से। आंसर बताइए। देखिए इजी क्वेश्चन तो हर कोई बता लेता है जो थोड़ा बहुत तैयारी कर रहा है। ये जो क्वेश्चन है यही देखिए एग्जाम में क्या होता है ना कि 10 से 15 नंबर का ही आपका मेरिट या कट ऑफ बनती है, बाकी तो 100 नंबर का है तो 60 से लेकर 70 के बीच में अगर अच्छा खासा पढ़ा है किसी ने तो हर कोई सही कर लेता है। मेरिट आपकी 70 के ऊपर से बनती है। मान लीजिए आपने 10 नंबर का अच्छे से कर लिया, ये जो टफ क्वेश्चन है ना यही मेरिट आपकी बनाएंगे, बाकी इजी तो देखिए हर कोई कर लेता है, वो जाहिर सी बात है। इसका आंसर बताइए, भाषा राग किससे संबंधित है? ये आ जाएगा ग्राम राग। ये जितने क्वेश्चंस हैं, ये टॉपिक जितने भी हैं, ढूंढ ढूंढ कर इनको अच्छे से पढ़ लीजिए, एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे, इसके बाद मौका मिलेगा नहीं DSSSB में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रुति विभाजन का सही सूत्र कौन सा है? ये तो सबको पता है, चार तीन दो, चार चार तीन दो, यही राइट आंसर है। अब इसमें इधर उधर करने की कोई ज़रूरत नहीं है, चलते हैं आगे। तीन ग्राम है, आप ये षडज ग्राम का है, मध्यम ग्राम का याद कर लीजिए और गांधार का कर लीजिए, बस हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। किस ग्रंथ में राग की परिभाषा सबसे पहले दी गई, बताइए। ये अच्छा क्वेश्चन है। नाट्यशास्त्र, बृहद्देशी, आंसर करिए। अच्छा क्वेश्चन है ये। राग विबोध या फिर क्रमिक पुस्तक मालिका। राइट आंसर क्या होगा? नाट्यशास्त्र, बृहद्देशी, राग विबोध या फिर क्रमिक पुस्तक मालिका। राइट आंसर आपका बृहद्देशी होगा। राग शब्द की परिभाषा सबसे पहले बृहद्देशी में मतंग मुनि ने की। कौन सा शब्द भक्ति संगीत से संबंधित है? कौन सा आ, शब्द भक्ति संगीत से संबंधित है? यहाँ पर है ध्रुवा, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। दूसरा है आक्षिप्तिका, तीसरा है भंजनी और चौथा है अष्टछाप। पहला ध्रुवा, दूसरा आक्षिप्तिका, तीसरा भंजनी, चौथा अष्टछाप। बताइए आंसर बता देता हूं मैं, ये है अष्टछाप। अष्टछाप जो है, अष्टछाप के कवि हुए, जैसे कुंभन दास हो गए, सूरदास हो गए, नंददास हो गए, ठीक है। तो ये भक्ति संगीत की बहुत बड़ी चेन है। उसी टाइम में मीराबाई, तुलसीदास, ये पूरे इसी चेन में हैं। तो अष्टछाप ये पुष्टि मार्ग या फिर भक्ति संगीत से ये संबंधित है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। फिर है संगीत रत्नाकर का, संगीत रत्नाकर में कौन सा अध्याय गमकों का वर्णन करता है? ये भी अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। पहला है यहाँ पे स्वराध्याय, दूसरा है यहाँ पे विवेकाध्याय, तीसरा यहाँ पे प्रकीर्णाध्याय और चौथा है यहाँ पर प्रबंधाध्याय। बताइए राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? कौन सा होगा? ठीक है, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर प्रकीर्णा अध्याय। यहाँ पर जितने भी मैंने अध्याय लिखे हैं इनका आप ये बताइएगा कि अध्याय कौन सा है। स्वराध्याय कौन सा है, पहला है, दूसरा है, तीसरा। विवेकाध्याय कौन सा है, दूसरा है, तीसरा। प्रकीर्ण अध्याय कौन सा है और प्रबंधाध्याय कौन सा है। तो यहाँ से आगे आने वाले एग्जाम में हो सकता है यहीं से क्वेश्चन पूछ ले, तो इसको अच्छे से करिएगा। तो गाइज इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चंस करेंगे, थोड़े थोड़े से क्वेश्चंस ही मैं करा रहा हूँ और आगे का और इसमें जो पार्ट है वो ऐड ऑन हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, this is Rahul Singh, जय हिंद।